गुरकपुर जिले में बुद्धवार को 33 ने कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जिसमें शेहरी छेतर में 16 कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जबकि ग्रामीर छेतर में 17 कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं वहीं बियार्टी मीटकल कॉलेज गुरकपुर में 53 वा 65 वर्षिया दो पूर्षो तथा प्राइविट चिकिसाला में 55 एवं 60 वर्षिया दो पूर्षो और 78 एवं 84 वर्षिया दो महिलाओं की मौत हुई है इसके बाद से जिले में संक्रमितों की संख्या 69,103 हो गई है इनमें 793 की मौत हो चुकी है 97,760 लोग स्वस्थ हो चुके है जबकि एक्टिव केस 542 हो गए है इस संबंद में सेमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से विशेश सावधानियों को बरतने की अपील भी की है दोगज की दूरी मास्क है जरूरी समाजिक दूरी का करेपालन अपने और अपने परिवार को बनाये स्वस्थ और सुरक्षित सेमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि इस बिमारी से बचने के लिए विशेश सतर्कता बरतनी होगी और लोगों को भीर भार से बचते हुए मास्क का इस्तमाल करना होगा जब तक करोना की वैक्सीन सभी को नहीं लग जाती तब तक मास्की सबसे बड़ा हथियार है